हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? चलिए स्टार्ट करते हैं आज की WORKSHEET। और आज की WORKSHEET है आपकी WORKSHEET नंबर 124। मैथ्स की WORKSHEET है केजी क्लास की और डेट है फोर्थ दिसंबर। ये फुलवारी की शीट नंबर 1 2 3 हम करने वाले हैं। इसमें यहाँ पे आपको अपना नेम और यहाँ पे आपको अपने टीचर का नेम फिल करना है, ठीक है बच्चों। तो देखिए यहाँ क्या लिखा है, हेलो बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। तो चलिए आगे स्टार्ट करते हैं। क्या आप जानते हैं 4 दिसंबर का दिन प्रतिवर्ष भारतीय नौसेना दिवस के रूप में मनाया जाता है। 1971 के भारत पाकिस्तान युद्ध में भारतीय नौसेना की जीत के जश्न के रूप में भारतीय नौ नौसेना दिवस मनाया जाता है। इस दिन नौसेना के उन जवानों को याद किया जाता है जो युद्ध में शहीद हुए थे। तो चलिए बच्चों आगे देखते हैं, आगे क्या दिया गया है आपका। आज हम आपके लिए कुछ वस्तुएं लाए हैं। तो देखिए कुछ वस्तुएं हैं आपके यहाँ पे। अब ये देखते हैं वस्तुएं क्या हैं। क्या आप, क्या आपने ध्यान दिया कि ये सभी वस्तु एक जैसी आकार की हैं, है ना बच्चों। ये देखिए सारी जो हैं एक जैसी आकार की हैं। देखिए आप इसे अगर ऐसे ऐसे ना रख के इसे अगर आप ऐसे रखेंगे, ऐसे, ठीक है ना, सीधा खड़ा करके, तो ये क्या हो जाएगा, इसकी तरह लगेगा, है ना। और इसको भी अगर आप खड़ा करके ऐसे लंबे में रखेंगे तो ये भी इसकी तरह लगेगा, मतलब सारे जो है एक जैसे लगेंगे। तो इस आकार को रेक्टेंगल आयत कहा जाता है। इस आकार को, इस शेप को क्या कहा जाता है बच्चों, इसको रेक्टेंगल कहा जाता है, ठीक है ना। तो देखते हैं आगे। देखिए यहाँ पे क्या, आइए मिलकर गीत गुनगुनाएं। एक गीत गुनगुनाते हैं। I am Ricky the rectangle singing my song with two side short and two side long. Count my sides, come along, one two and one two three and four. ठीक है, देखिए आगे क्या है, अब मिलकर शहद तक रास्ता खोजने के लिए भालू की मदद करते हैं। इसके लिए आप रेक्टेंगल आयत में रंग भरिए। आयत में जो है आपको क्या भरना है, रंग भरना है। और इस भालू को कहाँ पहुँचाना है, इस शहद तक, ठीक है ना। तो जहाँ भी आयत है आपको उसमें क्या करना है, कलर फिल करना है। तो देखिए मैं रेड कलर ले लेती हूँ और रेड कलर मैं फिल करूँगी, ठीक है। तो देखिए पहले भालू यहाँ है, फिर इस वाले आयत में आएगा, है ना, इस वाले आयत से फिर इस वाले आयत में आएगा, फिर इस वाले रेक्टेंगल में आएगा, फिर इस वाले रेक्टेंगल में आएगा, फिर इस वाले रेक्टेंगल में, और फिर इसमें, और देन वो शहद के पास पहुंच जाएगा। तो ये जो है ना, मैंने जितने भी रेक्टेंगल में आपका रेड कलर फिल किया है, ये आपको पूरे अच्छी तरीके से रेड कलर यहाँ पे फिल करना है, ठीक है बच्चों। तो चलिए आगे चलते हैं। फोर्थ में दिया गया आपका, आइए आपने अपने आसपास रेक्टेंगल आकार की वस्तुएं ढूंढें।
देखिए मुझे दरी मिली, तो देखिए ये दरी है ना, दरी भी किसकी होती है? रेक्टेंगल की। आपके घर में टीवी होगा, टीवी भी कैसा होता है? रेक्टेंगल का। ठीक है, आपके घर में मोबाइल फ़ोन होगा जिससे कि आप ये वीडियो देख रहे होंगे, ये ये मोबाइल फ़ोन भी किससे है, किस शेप की है? रेक्टेंगल की है, है ना। आपके घर में बेड होगा, बेड अगर डबल बेड है तो वो जो होता है वो वर्ग का होता है, मतलब वो स्क्वायर का होता है। लेकिन अगर सिंगल बेड है तो वो होता है आपका रेक्टेंगल का। ठीक है, ऐसी बहुत सारी चीज़ें आपके घर में होंगी जो कि रेक्टेंगल शेप की होंगी, तो वो आपको मुझे कमेंट करके बताना है, ठीक है, कि आपके घर में कौन सी चीज़ें रेक्टेंगल शेप की हैं। नीचे दिए गए आयत के चारों तरफ किसी रंगीन कागज़, मैगजीन या अखबार के छोटे-छोटे रेक्टेंगल आयत आकार के टुकड़े काट कर चिपकाएं। तो मतलब किसी भी कागज़ के, मैगजीन के, अखबार के टुकड़े लेके आपको ये चारों जो लाइन दिख रही है ना, इसके चारों तरफ चिपकाने हैं। ठीक है बच्चों, तो चलिए फुलवारी की शीट नंबर 123 आप कर लेंगे। ठीक है, उसमें भी कुछ रेक्टेंगल के बारे में ही होगा। अब देख लेते हैं अभिभावकों के लिए क्या सुझाव दिया गया है। बच्चों से बात कीजिए कि हमेशा एक दूसरे की मदद करनी चाहिए, जैसे आप अपने भाई बहनों के साथ मिलकर ड्राइंग कर, कर रहे हैं और उनको किसी कलर या पेंसिल की ज़रूरत है हो तो आप उन्हें कलर व पेंसिल देकर उनकी मदद कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये थी आपकी आज की WORKSHEET। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट WORKSHEET वीडियो पसंद है जल्दी से वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बच्चों, टेक केयर।